5G the next gen network technology. आज हम इस video में जानने वाले हैं कि आखिर ये 5G है क्या और 5G काम कैसे करता है, इसका इकोनॉमिक इंपैक्ट कितना होने वाला है और 5G कितना फास्ट है और फाइनली इंडिया में 5G कब लॉन्च होगा और 5G के प्रोज एंड कॉन्स क्या क्या है, इसके बारे में हम आगे video में डिस्कस करने वाले हैं। So hello guys, welcome to my YouTube channel. तो हमारे पहले क्वेश्चन पे आते हैं, आखिर ये 5G है क्या? साधारण भाषा में बोले तो 5G एक fifth generation of mobile technology, ये एक न्यू ग्लोबल वायरलेस स्टैंडर्ड है जो कि फोर्थ जनरेशन के बाद आता है। 5G एक नए प्रकार का नेटवर्क है जो ऐसे डिजाइन किया गया है कि जिससे डिफरेंट डिफरेंट मशीन्स, ऑब्जेक्ट्स और डिवाइसेस को एक साथ कनेक्ट किया जा सकता है। 5G wireless technology में higher multi Gbps peak data speed, ultra low latency, more reliability, massive network capacity और अधिक से अधिक लोगों को इक्वल यूजर एक्सपीरियंस प्रोवाइड किया जा सकता है।
अरे बेटवा, अरे बेटवा।
अरे दादू यार, मैं जब video बना तो आप मुझे क्यों डिस्टर्ब करते हो हमेशा? एक मिनट एक मिनट, आप इतना बन ठन कर कहाँ जा रहे हो?
अरे बेटा थोड़ा सा हम का छुपाए रे, वो जो चंपा भी है ना, वो हमरा के डेट पे जाए के मौका दे भी रे। हम्म, हमार मजा आवत बड़े, बहुत लाज आवत बा, बहुत लाज आवत बा। आज तो मजा करेंगे रे।
वाह बहुत सही है, बुढ़ापे में जवानी के मजे लूटना तो कोई आपसे सीखे। ये सब करने से पहले आपको एक बार भी अपने पोते का ख्याल नहीं आया?
अरे बेटा तू का जाइबे ना का चंपा संगे डेट पे।
अरे छी यार छी, मुझे भी क्या आपके जैसे समझ के रखा है।
अरे का कहत बाटे तू हमरा के?
अरे सॉरी यार दादू, सॉरी सॉरी सॉरी। आप लेट नहीं हो रहे हो, चंपा आपका वेट कर रही होगी शायद, जल्दी से जाओ यार।
अच्छा बेटा जाता नहीं जाता नहीं, ऑल द बेस्ट ना कहो बेटा हमरा के।
अच्छा ठीक है ठीक है, ऑल द बेस्ट। आपके मन में भी कभी ख्याल आया होगा कि आखिर ये 5G काम कैसे करता है। वायरलेस कम्युनिकेशन सिस्टम को यूज करके हवा के माध्यम से इंफॉर्मेशन को कैरी करने के लिए रेडियो फ्रीक्वेंसीज को यूज किया जाता है, जिसको स्पेक्ट्रम भी कहा जाता है। 5G भी इसी तरीके से काम करता है, पर 5G में जो रेडियो फ्रीक्वेंसीज को यूज किया जाता है वो कम उलझा हुआ होता है और ये एक ही समय में ज्यादा से ज्यादा रेडियो फ्रीक्वेंसीज को कैरी कर सकता है। अब आते हैं कि 5G ग्लोबल इकोनॉमिक इंपैक्ट कितना क्रिएट करने वाला है। 13.1 ट्रिलियन डॉलर की ग्लोबल इकोनॉमिक आउटपुट होने वाला है और लगभग 22.8 मिलियन न्यू जॉब्स क्रिएट होगी। 5G के ग्लोबल इकोनॉमिक स्टडी से ये पता चला है कि ये इंडस्ट्री 2035 तक अपना इंपैक्ट क्रिएट करती रहेगी। इकोनॉमी ग्रोथ होने के साथ साथ नई नई इंडस्ट्रियां भी ग्रो होंगी, उससे कि नई नई जॉब्स अपॉर्चुनिटी भी क्रिएट हो सकती है। लगभग 22.8 मिलियन न्यू जॉब्स क्रिएट हो सकती है। अब देखते हैं कि आखिर ये 5G कितना फास्ट है। ये तो ऑब्वियस बात है कि 5G 4G की तुलना में ज्यादा फास्ट होने वाला है। 5G 20 gigabits per second peak data speed deliver कर सकता है। ऑन एन एवरेज लेवल पे आपको 100 मेगाबिट्स पर सेकंड से ज्यादा स्पीड मिल सकती है। इसके स्पीड का रेफरेंस दूं तो आप 8K मूवी को आप 500 गुना ज्यादा फास्ट डाउनलोड कर सकते हो 4G की तुलना में।
अरे मम्मी यार ये बैल किसने खुला छोड़ दिया है, उसको बांधने को बोलो यार। पर एक मिनट, हम तो शहर में रहते हैं, इधर बैल की आवाज कहाँ से आ रही है?
अरे बेटवा ये हम रोत बानी रे हम रोत बानी।
अरे यार आप इतनी देर से मेरे पास बैठे थे और मुझे पता ही नहीं चला, आप कब आए? आप तो यार डेट पे जाने वाले थे, अचानक से रोना धोना चालू क्यों हो गया? और वैसे बताओ क्या क्या हुआ?
अबे चुप कर हम यहाँ गम मनावत बानी और तोर मजाक सुनत बाने।
अच्छा बताओ यार आखिर हुआ क्या है?
अरे बेटवा चंपा बेवफा बिया।
अच्छा आपका ये रोना धोना बंद करो और अच्छे से बताओ कि हुआ क्या।
अरे बेटवा वो जो लालू प्रसाद बाना रे वो लालू प्रसाद वो चंपा के लेके फरार हो गई।
कौन लालू प्रसाद? वो लालू प्रसाद नहीं जि-, जिसके इतने सारे बच्चे हैं और इतने सारे बीवियां हैं, कुछ समझ में नहीं आता, अचानक से हर साल नए बच्चे आ जाते हैं, नई बीवी आ जाती है।
वो लालू चंपा के कहलस रे दो रुपया के ओटवा के लाली खरीद के दी और चंपा उ लाली के लालच में चल गई रे हमरा के छोड़ के फरार हो गई। चंपा बेवफा बिया चंपा बेवफा बिया चंपा हमरा के छोड़ के चल गई रे। चंपा बेवफा बिया चंपा बेवफा बिया।
अरे यार ये सब तो होना ही था, अब जो हुआ भूल जाओ, छोड़ो ये सब। ओके बाय दादू बाय। उफ फाइनली यार दादू चले गए, दादू ने तो पूरा दिमाग हिला के रख दिया। तो आखिर कब 5G India में लॉन्च होगा? र्यूमर से ये पता चल रहा है कि शायद इसी साल के अंदर 5G India में लॉन्च होगा और इंडिया के कुछ बड़ी-बड़ी सिटीज के अंदर पहले हम 5G देख सकते हैं। शुरुआती टाइम में 5G सभी के पास अवेलेबल नहीं होगा, पर धीरे-धीरे करके ये इंडिया के सारे सिटीज के अंदर पहुंच जाएगा। बहुत पहले इंडिया में 5G test हो चुका है, अब धीरे-धीरे करके ये लॉन्च होने के टाइम पे भी आ चुका है। अब लगता है कि इसी साल में हम 5G देख सकते हैं। अब देखते हैं कि आखिर 5G के एडवांटेजेस क्या है और इसके डिसएडवांटेजेस क्या है। 5G के एडवांटेजेस से शुरुआत करते हैं। 5G के जो पहला एडवांटेज है वो है फास्टर स्पीड। नंबर टू है लो लेटेंसी, यानी कि हम किसी वेबसाइट के अंदर क्लिक करते हैं तो वो वेबसाइट ओपन होने तक जो टाइम लेता है उस टाइम को बहुत ज्यादा कम करने वाला है 5G। नंबर थ्री है इंक्रीज कैपेसिटी, यानी कि 5G 4G की तुलना में ज्यादा फ्रीक्वेंसीज को डिलीवर कर सकता है। Number four more bandwidth. Number five powering innovation, बहुत सारे सेक्टर पे ये अपना इंपैक्ट क्रिएट करने वाला है, जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हो गया और रिटेल सेक्टर हो गया, ऑटोमोटिव सेक्टर हो गया और हेल्थ केयर सेक्टर पे भी। अब जान लेते हैं कि आखिर 5G के डिसएडवांटेजेस क्या है। Number one limited global coverage. 5G अभी पूरी तरीके से नया है और इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेजेस है कि ये बहुत ही लिमिटेड जगह तक ही सीमित है। Number two, decrease broadcast distance. 5G के जो फ्रीक्वेंसीज है वो ट्रीज और बिल्डिंग के कारण ब्लॉक होती है, तो इस चीज को प्रिवेंट करने के लिए टावर्स की जरूरत होती है, पर टावर्स को लगाने के लिए ज्यादा कॉस्ट और बहुत सारे टाइम की जरूरत होती है। Number three, low upload speed. Number four, 5G बहुत ज्यादा बैटरी हंग्री नेटवर्क है, इससे आपके फोन के बैटरी बहुत ज्यादा कम होने वाले और शायद हीटिंग के इश्यूज भी देखने को मिल सकते। नंबर फाइव, साइबर सिक्योरिटी। क्योंकि 5G एक न्यू टेक्नोलॉजी तो इसके अंदर बहुत सारे ग्लिचेस भी हो सकते हैं, तो ये एक प्रकार से हैकर्स के लिए एक नया मौका भी हो सकता है और आपके डेटा चोरी होने का चांसेस भी हो सकता है। video कैसा लगा वो मुझे नीचे कमेंट पे जरूर बता के जाना और चैनल पर नए हो तो यार सब्सक्राइब जरूर करके जाना।
अरे बेटवा हम सोचले बानी अब अब हम सिंगल जिंदगी जियब। सिंगल पार्टी जिंदाबाद, सिंगल पार्टी जिंदाबाद, सिंगल पार्टी जिंदाबाद।